एलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल अंसीन ग्यान पे, जहां मैं आपको बताता हूँ स्पेस और साइन्स में हो रहे अमेजिंग चीजों के बारे में। मैं हूँ आपका दोस्त एबाद सिद्धिकी और आज हम जानेंगे इंडिया का पहला मिशन जो सूरज को स्टड़ी करने के लिए भेजा गया है जिसका नाम है आदित्य L1 ये एक स्पेस क्राफ्ट है जो इस्रो यानि इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाइजेशन के साथ अर्थ से लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है और यहां अर्थ और सूरज की ग्रैविटी एक दूसरे को बैलन्स करती है इसका मतलब है कि स्पेस क्राफ्ट बिना ज्यादा फ्यूल यूज किये वही रुख सकता है और हमेशा सूरज को फेस कर सकता है यह हमारे लिए ब सूरज को इस पॉइंट से अब्जर्व करके आदित्य L1 हमें ये समझने में मदद कर सकता है कि सूरज कैसे काम करता है और हमारे एंवायरमेंट को कैसे इंफ्लूइंस करता है पर यहां पे एक सवाल उठता है कि आदित्य L1 सूरज को कैसे अब्जर्व करता है तो आपको पताते चलें कि इसके पास साथ अलग-अलग instruments हैं, जो सूरज और उसके आसपास के अलग-अलग aspects को measure कर सकते हैं. चलिए इन साथों instruments के बारे में एक-एक करके समझते हैं. पहला instrument है VELC, जो Visible Emission Line Corona graph का short form है. ये एक device है, जो artificial eclipse बना सकता है. सूरज के surface की चमकीली रोशनियों को block करके, और सूरज के atmosphere की fainter light को reveal करके, जिसे कोरोना कहते है. यहाँ पे कोरोना बहुत important है, क्यूंकि यहाँ से solar wind, solar flares और coronal mass ejections शुरू होते हैं. ये charged particles और magnetic fields के streams हैं, जो solar system में travel कर सकते हैं, और कभी-कभी earth को भी hit कर सकते हैं, और auroras, power outages और communication disruptions जैसी चीज़ों का cause बन सकते हैं. कोरोना को study करके, वील सी हमें समझने में मदद कर सकता है कि ये events कैसे होते हैं, और हम उन्हें कैसे predict कर सकते हैं. दूसरा instrument है, SWEET, जो solar ultraviolet imaging telescope का short form है. ये एक telescope है, जिसे हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते. पर ये ultraviolet lights सूरज के बारे में बहुत information दे सकती है. Ultraviolet light हमें सूरज के atmosphere के अलग-अलग layers को दिखा सकती है, जैसे photosphere और chromosphere. ये वो regions हैं जहां सूरज की energy generate और transfer होती है. इन layers को study करके, सूरज हमें ये समझने में मदद कर सकता है, कि सूरज, heat और light कैसे produce करता है, और सूरज का temperature और brightness कैसे affect करता है. तीसरा instrument है SOLEX, जो solar low energy x-ray spectrometer का short form है. ये एक device है, जो सूरज से आने वाली x-rays को measure कर सकता है, जो कि एक और ऐसी light है, जो हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते, पर ये x-rays भी हमें सूरज के बारे में बहुत कुछ बता सकती है. ये x-rays बहुत energetic होती है, और सूरज उन्हें तब produce करता है, जब वो बहुत active होता है, जैसे solar flares और solar storms में. x-rays को measure करके, solex हमें ये समझने में मदद कर सकता है, कि सूरज energy कैसे release करता है, और earth के आसपास का space weather कैसे influence करता है. चौथा instrument है, HELL-1 OS, जो high energy L1 orbiting x-ray spectrometer का short form है. ये एक और device है, जो सूरज से आने वाली x-rays को measure कर सकता है, पर इस बार, वो x-rays जो और ज्यादा energetic होती हैं soul excess से. ये x-rays भी सूरज तब produce करता है, जब वो बहुत active होता है, और ये हमें सूरज के physics के बारे में और भी बतला सकते हैं, जैसे magnetic fields, plasma और heat transfer mechanisms. इन x-rays को measure करके, HELL-1 OS हमें समझने में मदद कर सकता है, कि सूरज कैसे काम करता है, और solar system को कैसे affect करता है. पांचवा instrument है aspects, जो आदित्य solar wind particle experiment का short form है. ये एक device है, जो सूरज से आने वाले particles को measure कर सकता है, जैसे protons और helium ions, जो solar wind का main component है. Solar wind एक particle का stream है, जो सूरज से flow करता है, और सूरज की magnetic field और energy को solar system में ले जाता है. Solar wind को measure करके, aspects हमें समझने में मदद कर सकता है, कि सूरज planets के साथ कैसे interact करता है, और उनके atmospheres और magnetospheres को कैसे shape करता है. छठा instrument है PAPA, जो plasma analyzer package for आदित्य का short form है. ये एक और device है, जो सूरज से आने वाले particles को measure कर सकता है, पर इस बार वो जो जो ज्यादा diverse और complex होते हैं, जैसे electrons और heavier ions. ये particles भी solar wind का हिस्सा है, और ये हमें सूरज और उसके आसपास की chemistry और dynamics के बारे में और भी बतला सकते हैं. इन particles को measure करके, पापा हमें समझने में मदद कर सकता है, कि सूरज plasma environment को अर्थ के आसपास कैसे create और change करता है. सातवा और आखरी instrument है ATHRD, जो Advanced Tri-Axial High-Resolution Digital Magnetometers का short form है. ये एक device है, जो spacecraft के आसपास की magnetic field को measure कर सकता है, जो सूरज की magnetic field और अर्थ की magnetic field से influence होती है. magnetic field बहुत important है, क्योंकि ये हमें solar wind के harmful effects से protect करती है, और auroras जैसे beautiful phenomena भी create करती है. Magnetic field को measure करके, ATHRD हमें समझने में मदद कर सकता है, कि sun और earth कैसे connected हैं, और एक दूसरे को कैसे affect करते हैं. तो ये थे साथ instruments, जो आदित्य L1 के पास हैं, और जो इसे एक comprehensive solar और space environment observatory बनाते हैं. आदित्य L1 इंडिया का पहला mission है, जो सूरज को observe करने के लिए dedicated है, और ये International Living with a Star, यानि ILWS program का भी हिस्सा है, जो कई space agencies के collaboration से है, जो sun और उसके impact को earth और दूसरे planets पर study करने के लिए है. आदित्य L1 कम से कम 5 साल तक operate करेगा, और हमें valuable data और insights देता रहेगा. हमारे Star यानि Sun और हमारे Home यानि पृत्वी के बारे में. दोस्तों, मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और आपने आदित्य L1 और उसके mission के बारे में कुछ नया सीखा होगा. अगर वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज इसको like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, और मेरे चैनल को subscribe कीजिए, और bell icon को भी दबाना ना भूलिएगा, ताकि मेरी next वीडियो की notification आप लोगों के पास पहुँचती रहे. आप लोगों का बहुत बहुत धन्यावाद इस वीडियो को देखने के लिए, और मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूँगा, तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का खयाल रखिएगा. जे हिंद, जे भारत!